जय हिंद प्यारे साथियों, अभी अभी बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। प्यारे साथियों, जितने भी छात्र bihar deled entrance exam देने वाले हैं उन सभी छात्रों से रिक्वेस्ट है कि यह वीडियो को पूरा अंत तक देखें, क्योंकि बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। अगर आप यह अपडेट को नहीं समझेंगे, आप सभी का एडमिट कार्ड, आप सभी का एग्जाम कब से है, ए, क्या चीज़ प्रोसेस अपडेट में आया है, सारे चीज़ को अगर नहीं समझेंगे तो आप सभी एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। प्यारे साथियों, आप सभी को थंबनेल पर जो लिखा हुआ है वही बातें मैं आप सभी को बताने वाला हूं। आप सभी का जो एग्ज़ाम जो है वह रद्द कर दिया गया है। जी हाँ, बिल्कुल आप सभी सही सुन रहे हैं, आप सभी का एग्ज़ाम जो है वह रद्द कर दिया गया है। मैं आप सभी को ऑफिशियली जो न्यूज़ है, ऑफिशियली न्यूज़ आप सभी को मैं पढ़कर दिखा दूँ। यहाँ पर थोड़ा सा आप सभी को मैं ऑफिशियली न्यूज़ पढ़कर दिखा दूँ। यहाँ पर आप सभी एक चीज़ देख रहे होंगे, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड पाठ्यक्रम सत्र 24 से 26 में नामांकन हेतु ऑनलाइन सीबीटी विधि से आयोजित होने वाले डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को उनके अभिभावकों से संबंधित जिला पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं अन्य संबंधित के लिए परीक्षा संबंधित आवश्यक सूचना। यहाँ पर और मैं आप सभी को हाईलाइट कर दूं, आप सभी को और दिखा दूं अच्छे से। यहाँ पर एक चीज़ और क्या कहा जा रहा है कि एतद द्वारा विज्ञापित पी आर एक सौ सत्रह दो हज़ार चौबीस में प्रारंभिक, प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड पाठ्यक्रम सत्र दो हज़ार चौबीस छब्बीस में नामांकन हेतु डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी तथा उनके अभिभावक संबंधित जिला पदाधिकारी, संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं सभी समस्त सूचित को किया जाता है कि दिनांक 30 तारीख, फिर से सुनेंगे, दिनांक 30 तारीख से लेकर 31 तारीख की परीक्षा को अपरिवहन का मतलब अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। देखिए मेरे प्यारे मित्र, जैसे कि आप सभी को पता था कि 30 तारीख 30 मार्च से जो है डीएलएड का एग्ज़ाम जो है स्टार्ट होने वाला था, लेकिन यहाँ पर रद्द कर दिया गया है। जिन जिन छात्रों का 30 तारीख को एग्ज़ाम था, जिन जिन छात्रों का 31 तारीख का एग्ज़ाम था, उन सभी को अब एग्ज़ाम देने नहीं जाना है। प्यारे मित्र, आप लोग समझेंगे बात को। जिन जिन छात्र का 30 तारीख को एग्ज़ाम था और 31 तारीख को एग्ज़ाम था, वो सभी एग्ज़ाम देने नहीं जाएंगे, क्योंकि आप सभी का एग्ज़ाम जो है रद्द कर दिया गया है। उसके बाद फिर समझेंगे बात को। पॉइंट नंबर टू में क्या कहा रहा है कि उपयुक्त तिथि की स्थगित परीक्षा को पुनर्निर्धारित तिथि की सूचना अलग से विज्ञापन के माध्यम से प्रसारित किया जाएगा। जैसे 30 तारीख और 31 तारीख को जो रद्द किया गया है परीक्षा, उसका जो जो डेट निकलेगा ना, उसको फिर से आपको प्रसारित किया जाएगा, फिर से बताया जाएगा है। फिर आप सभी 3 नंबर पॉइंट को पढ़ेंगे, दिनांक 1/4/2024 से 28/4/2024 तक की परीक्षा निर्धारित समय पर संचालित की जाएगी।
और फिर से समझेंगे, वैसे छात्र जिनका एक तारीख को, दो तारीख को, चार तारीख को, आठ तारीख को परीक्षा जो था वो सभी अपने टाइम से ही चलेगा। स्थगित हुआ है तीस तारीख और इकतीस तारीख की जो परीक्षा है वही स्थगित हुआ है। एक तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख, एक अप्रैल से अट्ठाईस अप्रैल तक के जितने भी छात्र का एग्जाम डेट है वो सभी अपने समय के अनुसार जो है एग्जाम देने जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ तीस तारीख और इकतीस तारीख के बीच के जो छात्र हैं उनका जो है ना, उनका जो है सिर्फ एग्ज़ाम जो है रद्द कर दिया गया है। प्यारे मित्र, इनका अब एग्ज़ाम कब होगा तो बहुत ही जल्द सूचना देखने को आप सभी को मिलेगा। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपने एग्ज़ाम, अपने फिर से एडमिट कार्ड निकालेंगे, फिर से आप सभी का सेंटर आएगा और उसी दिन आप सभी को एग्ज़ाम देने जाना है। एक तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख के बीच में जिनका भी एग्ज़ाम है उनका exam cancel नहीं हुआ है। तीस और इकतीस के छात्र जिन, जिनका एडमिट कार्ड निकल चुका है, जिनको एग्ज़ाम देने जाना था, उन सभी का जो है एग्ज़ाम को रद्द कर दिया गया है। उम्मीद है आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अगर अभी भी नहीं समझ में आया है कमेंट कीजिएगा, अच्छे से आप लोगों को समझा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए।